हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अंजलि गुप्ता और स्वागत करती हूँ आपका अपने परिवार स्टडी विद इंजीनियर सुहेल में। और हम लोग पढ़ रहे थे सीडीपी की सीरीज़, जिसमें हम लोगों ने इसके पहले वाले वीडियो में बात की थी वंशानुक्रम और वातावरण की। ठीक है, तो उसमें हम लोगों ने वंशानुक्रम को थोड़ा डिटेल में पढ़ लिया था। आज बारी है वातावरण की, लेकिन उससे पहले हम लोग वंशानुक्रम के नियम या सिद्धांत कह सकते हैं वंशानुक्रम के, उस पे थोड़ी सी नज़र डालेंगे, उसको उसको पढ़ेंगे। उसके बाद हम लोग वातावरण को पढ़ेंगे। और मैं आशा करती हूँ कि आप लोग क्लास के साथ साथ ही नोट्स बनाते हुए चल रहे होंगे और सारे वीडियोस को सीरियल वाइज देखिए। जो भी जैसे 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 भी नोट्स कराए जा रहे हैं वो आपको उसी तरह उसी क्रम में लिखते जाना है, ठीक है। और याद भी ज़रूर साथ साथ में करते जाना है, वरना आगे चल के फिर बहुत प्रॉब्लम होगी और बहुत सारी चीज़ें जो है आपके पास इकट्ठा हो जाएंगी, ठीक है। तो हम लोग पढ़ रहे हैं वंशानुक्रम के नियम या सिद्धांत। इसमें हमारा पहला सिद्धांत क्या कहता है, समानता का सिद्धांत। अब समानता का सिद्धांत क्या है देख लेते हैं। समान गुणों वाली संतान, ठीक है। समानता का सिद्धांत कह रहा है समान गुणों वाली सिद्धांत का सिद्धांत, मतलब समान गुणों वाली संतान। तो समान गुणों वाली, जैसे कि जो हमें अपने पेरेंट्स से बिल्कुल एकदम मैच करते हुए गुणों गुण जो मिल जाते हैं हमें। मान लीजिए कि आपके जो पेरेंट्स हैं उन वो बहुत उनकी हाइट बहुत ज़्यादा ज़्यादा है दोनों की, तो बच्चों की हाइट भी क्या होगी, ज़्यादा होगी, ठीक है। बिल्कुल, मतलब वो बहू जो एकदम अपने पेरेंट्स पे गए होते हैं, या तो मम्मी पे या तो पापा पे, तो एकदम समान गुणों वाली, उनके उनके काम करने का तरीका, उनके चलने का जो स्टाइल है और उनके बात करने का, उनके हंसने का तरीका, आपने देखा होगा कभी-कभी बिल्कुल अपने आ, पापा या मम्मी से मैच करता हुआ मिल जाता है बच्चों का। तो जो बिल्कुल समान गुणों वाली संतान होती है उस उन उनके उनको हम क्या कहते हैं, समानता का सिद्धांत वंशानुक्रम में, ठीक है। फिर है सेकंड हमारा भिन्नता का सिद्धांत। अब ये भिन्नता का सिद्धांत क्या कहता है, थोड़े भिन्न गुणों वाली संतान, ठीक है। जिनमें क्या होता है, जो संतान होती है उसके जो गुण होते हैं वो थोड़े से भिन्न होते हैं, मतलब कि आ, सारे जो गुण हैं वो मैच नहीं कर कर रहे होते हैं, कुछ कुछ ही गुण मैच कर रहे होंगे, बाकी उसके जो गुण हैं वो अलग हो गए। और ये अलग होते किस बेस पे हैं, हमको कहीं अपने मतलब उसके मम्मी के मम्मी या जो नानी है, नानी के मम्मी पापा, उनसे भी कहीं ना कहीं डायरेक्ट आके उस बच्चे को मिल जाते हैं। तो जो हम लोग क्या देख रहे थे, थोड़े भिन्न गुणों वाली संतान होती है, ठीक है।
उनका सिद्धांत क्या है? भिन्नता का सिद्धांत। थर्ड नंबर है प्रतिगमन का सिद्धांत। प्रतिगमन का सिद्धांत क्या कहता है? विपरीत गुणों वाले संतान। विपरीत गुणों वाली संतान। आपने कभी कभी देखा होगा कि जो बच्चा है वो अपने मम्मी पापा से एकदम अलग है, बिल्कुल डिफरेंट है। तो हम लोग कहते हैं मतलब ये ये किस पे गया है, ठीक है। तो जो बिल्कुल डिफरेंट बच्चा होगा, कभी कभी आपने देखा होगा कि जो मम्मी है और जो उसके पापा हैं उन दोनों का ही कलर डाउन है या उन दोनों की ही हाइट कम है, ठीक है। तो लेकिन जो बच्चा है वो एकदम आ, आ, मतलब फेयर पैदा हुआ, या जो बच्चा है उसकी हाइट एकदम ज़्यादा निकल गई। तो क्या है, विपरीत गुणों वाली संतान भी होती है। मान लीजिए मम्मी पापा बहुत सीधे हैं उसके और बच्चा है जो बहुत चंचल है, बहुत ज़्यादा तेज़ है, तो फिर क्या है, वो विपरीत गुणों वाली संतान है। तो इसे हम क्या कहते हैं, प्रतिगमन का सिद्धांत, ठीक है। तो हमारा वंशानुक्रम का जितनी भी चीज़ें वंशानुक्रम में आती हैं वो हम लोगों ने आ, सारी चीज़ों को पढ़ लिया है, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे वातावरण की। वातावरण क्या है? वातावरण यानी कि पर्यावरण, जिसे हम कहते हैं, जो हमारे आसपास रहता है। पर्यावरण सब कुछ है जो भी हमारे आसपास है, ठीक है। वह सब कुछ जो गर्भधान के समय से हमारे चारों ओर होता है, गर्भधान के समय से, न कि जन्म के बाद, गर्भधान के समय से ही। क्योंकि जब भी हम लोग देखते हैं जो भी लेडीज़ प्रेग्नेंट होती हैं तो वो जिस तरह की क्रियाएं करती हैं, अगर वो अच्छी चीज़ें पढ़ती हैं, अच्छे लोगों की अच्छी बातें करती हैं और अच्छी चीज़ों को देखती हैं टीवी वगैरह में या जो भी मोबाइल देख रहे हैं, तो वो जो अच्छी चीज़ें देखते हैं ना, उसका जो असर है वो हम लोग कहते हैं कि बच्चे पर पड़ रहा है। तो वो कैसे पड़ रहा है, उसका पर्यावरण वैसा है, ठीक है। तो चीज़ें कहाँ से शुरू हो जाती हैं, गर्भधान से ही शुरू हो जाती हैं। वह सब कुछ जो गर्भधान के समय से ही हमारे चारों ओर होता है वो क्या होता है, वातावरण होता है, ठीक है। फिर है पर्यावरण हमारे परिवेश के सभी पहलुओं को शामिल करता है। वो हम लोग जानते ही हैं कि जो भी हमारा आसपास का जो भी परिवेश है वो सब कुछ पर्यावरण है, ठीक है। अब इसके टाइप्स देख लेते हैं। ये है दो टाइप का, इंटरनल और एक्सटर्नल, आंतरिक और बाहर। अब ये कैसे होता है? आंतरिक मतलब गर्भावस्था में जब बच्चा जब बच्चा अभी गर्भ में है तो वो उसका कैसा कैसा पर्यावरण है, उसका इंटरनल, ठीक है, आंतरिक पर्यावरण है, पर्यावरण है उसका। अब उसके बाद गर्भधान के गर्भावस्था के बाद जब वो जन्म लेता है बच्चा, तो उसका फिर क्या शुरू हो जाता है, बाहर पर्यावरण शुरू हो जाता है, ठीक है। तो दो टाइप के आपके जो है वो पर्यावरण है, इंटरनल और एक्सटर्नल।
ठीक है, पर्यावरण वह सब कुछ है जो व्यक्ति को उसके जीन को छोड़कर, जीन बात हम लोगों ने की थी वंशानुक्रम में, ठीक है, आपको याद हो तो हम लोगों ने जो जीन की बात की थी कि, और मैंने कल क्वेश्चन भी किया था कल की वीडियो में लास्ट में, कि जो भी हमें अपने पूर्वजों से जो प्राप्त होता है, जो भी अपने पेरेंट्स से प्राप्त होता है, हमें जो भी गुण प्राप्त होते हैं वो किसके थ्रू प्राप्त होते हैं, तो वो जीन्स के थ्रू प्राप्त होते हैं। ठीक है, ये कल का क्वेश्चन था जिसका आंसर था जीन्स। ठीक है, तो उसके जीन को छोड़कर बाकी सब चीज़ों को प्रभावित करता है। तो जो पर्यावरण है वो केवल एक ऐसी चीज़ है जो है जीन, जिसको छोड़कर बाकी सभी चीज़ों को बच्चे के क्या है, प्रभावित करता है पर्यावरण, कि कैसा माहौल है, वो कहाँ रहता है, किस सिटी में रहता है और कैसे लोगों के बीच रहता है, कैसी के लोग वहाँ किस तरह की बातें करते हैं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो आ, मतलब उस पर डिपेंड करेंगी, लेकिन किस किसको प्रभावित नहीं करेगा, जीन को छोड़कर बाकी सब चीज़ों को पर्यावरण प्रभावित कर सकता है। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं ये डिबेट की, प्रकृति बनाम पोषण। ठीक है, आपने देखा होगा डिबेट तो आपने सुनी ही होगी जो टीवी चैनल पे या जो भी चलती रहती है, या हम लोग आपस में ही करते हैं डिबेट। ठीक है, बहस जिसे कहते हैं कि, कि एक पक्ष को लेकर और जो हमारे विपरीत होते हैं वो दूसरे पक्ष के सपोर्ट में होते हैं, तो वो क्या होता है, डिबेट। ठीक है, डिबेट को आप लोग जानते होंगे। तो ये कुछ डिबेट्स होती हैं जो साइकोलॉजिस्ट के बीच में हैं। ठीक है, जो भी हमारे मनोवैज्ञानिक रहे हैं उनके बीच में भी डिबेट्स चलती रहती थी, या अभी भी कुछ मैटर्स में चल रही हैं, कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जिन पे आज भी डिबेट जो है वो चल रही है। ठीक है, उनमें से एक डिबेट ये है प्रकृति बनाम पोषण, जिसे हम कहते हैं नेचर वर्सेस नर्चर। ठीक है, अब ये नेचर क्या है और नर्चर क्या है, नए शब्द। नेचर मतलब आपका वंशानुक्रम से है, यहाँ पे नेचर का मतलब यहाँ पे आपका जो भी हम, जो साइकोलॉजिस्ट क्या कहते हैं, जो भी हमें आ, मतलब जो भी बच्चे का विकास हो रहा है वो किस पे डिपेंड है, वो नेचर पे डिपेंड है, यानी वंशानुक्रम पे डिपेंड है। ऐसा जो है गाल्टन जो थे वो इसके सपोर्ट में थे, वो कहते थे कि जो हमें चीज़ें विकास मतलब जो बच्चे का हो रहा है वो किस पे ज़्यादातर डिपेंड है, वो वंशानुक्रम पे डिपेंड है, ठीक है। लेकिन अल्बर्ट बंडूरा जी ने क्या कहा कि जो चीज़ें हमें मिल रही हैं, जो चीज़ें ज़्यादा प्रभावित कर रही हैं या, या विकास को जो ज़्यादा प्रभावित करता है वो क्या है, नर्चर है, यानी कि आपका वातावरण, ठीक है, एनवायरनमेंट। तो इन दोनों में जो है वो डिबेट चलती रहती है। और फिर आ, लेकिन अब जो है वो मान लिया गया है कि जो विकास है वो हमने क्या पढ़ा था, हेरिडिटी इनटू एनवायरनमेंट है। आपका डेवलपमेंट क्या है, डेवलपमेंट आपका है अब हेरिडिटी इनटू एनवायरनमेंट, मतलब कि जो आपका विकास है वो वंशानुक्रम और वातावरण दोनों पे निर्भर करता है, ठीक है, दोनों चीज़ों पे निर्भर करता है। तो अब इस डिबेट का जो है वो सॉल्यूशन मिल गया है, या जैसे कह सकते हैं ये डिबेट ख़त्म हो चुकी है कि अब हम लोग मान चुके हैं कि जो विकास है वो वातावरण और वंशा वंशानुक्रम और वातावरण दोनों से प्रभावित होता है, ठीक है। तो इतनी चीज़ों को आप जो है वो समझ चुके हैं और इनका ले लीजिए आप लोग एक स्क्रीनशॉट, फिर हम लोग आगे की बात करते हैं, ठीक है। तो जो भी हमने समझा है उसको एक बार लिखित रूप में देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। आनुवांशिकता को जैव तार्किक रूप से प्रसारित कारकों की समग्रता के रूप में परिभाषित किया गया है। आनुवांशिकता को क्या किस तरीके से परिभाषित किया गया है, जैव तार्किक रूप से प्रसारित कारकों की समग्रता के रूप में प्रसारित किया गया है, ठीक है। अब है नेक्स्ट पॉइंट, पर्यावरण जो कि है नेचर वर्सेस नर्चर, ठीक है। तो यहाँ लेकिन जो नेचर है वो अनुवांशिकता है और जो नर्चर है वो पर्यावरण है। पर्यावरण उन स्थितियों की समग्रता है जो व्यवहार को संशोधित करने के लिए कार्य करता है। पर्यावरण क्या है, उन स्थितियों की समग्रता है जो व्यवहार को, हमारे व्यवहार को, जो भी चीज़ें हमारे चारों ओर रहती हैं उससे हमारा जो व्यवहार है वो प्रभावित होता है। तो पर्यावरण उन स्थितियों की समग्रता है जो व्यवहार को संशोधित करने के लिए कार्य करता है, ठीक है। तो हमारे ये वंशानुक्रम और वातावरण वाला चैप्टर जो है वो ख़त्म होता है और हम लोग अपने नेक्स्ट जो कि कुछ पॉइंट्स हैं शारीरिक विकास से रिलेटेड उनको एक बार देख लेते हैं। फिर उसके बाद हम लोग कुछ क्वेश्चंस को देख लेंगे इस विकास के चैप्टर से, ठीक है। तो देखते हैं शारीरिक विकास के महत्वपूर्ण तथ्य कुछ। अब ये जो है पहला पॉइंट हमारा है वो है धड़कन। जो बच्चे का जब जन्म होता है तो उसकी जो आ, उसकी जो हार्ट बीट रहती है वो कितनी रहती है, 140 आ, बार रहता है पर मिनट, ठीक है। और फिर जब छः माह से छः वर्ष तक का जो बच्चा होता है उसकी क्या रहती है, हंड्रेड टाइम्स पर मिनट, ठीक है। फिर जो नॉर्मल हम लोगों का रहता है वो रहता है सेवेंटी टू टाइम्स पर मिनट। तो ये वाला इम्पॉर्टेंट रहता है दोनों, ये जन्म वाला और ये सामान्य वाला जो है वो पूछ लिया जाता है। अब है सेकंड अस्थिकरण। अस्थिकरण क्या होता है? हड्डियों का जो है बनना, क्योंकि जब जन्म लेते हैं बच्चे तो उनकी जो हड्डियाँ होती हैं वो आ, बहुत सॉफ्ट रहती हैं और बहुत ज़्यादा रहती हैं। नॉर्मल जब हम लोग मैच्योर हो जाते हैं तो उनसे ज़्यादा उनकी जो है वो बोन्स रहती हैं। तो ऑसिफिकेशन जिसे हम कहते हैं, हड्डियों का बनना। तो जन्म के समय कितनी होती है? दो सौ सत्तर, ठीक है, हड्डियाँ होती हैं जो एक नवजात शिशु होता है बच्चा। फिर है सेकंड बाल्यावस्था में क्या होता है? बाल्यावस्था जब बच्चा दो से लेके और छः वर्ष तक रहता है या छः या दस वर्ष तक, तो उसका क्या रहता है बाल्यावस्था में दो सौ पचास। और फिर परिपक्व जब हो जाता है बच्चा तो फिर क्या रहता है दो सौ छः। जब उसका पूरा शरीर परिपक्वता में पहुंच जाता है तो फिर बच्चे की जो हड्डियाँ होती हैं फिर वो दो सौ छः हो जाती हैं, जैसे नॉर्मली सभी इंसानों की रहती हैं। फिर है परिपाक काल, जिसे हम कहते हैं कंसोलिडेशन। परिपाक काल क्या रहता है? इस समय हमारे शरीर में दृढ़ता आती है। और परिपाक काल होता कब से कब तक है? नौ से बारह वर्ष तक, ठीक है। फिर है नेक्स्ट पॉइंट स्वकेंद्रित अवस्था क्या होती है? स्वकेंद्रित अवस्था है जब बच्चे स्वयं की खुशी की चिंता होती है बच्चों को, उसे कहते हैं स्वकेंद्रित अवस्था, जो कि है तीन से लेके छः वर्ष तक, ठीक है। स्वयं की खुशी की चिंता रहती है इसमें, अगर उन्हें जो सामान चाहिए तो फिर बच्चों को चाहिए, चाहे आ, कुछ भी हो, तो इस एज के बच्चों को दूसरे की फ़िक्र नहीं होती है, सिर्फ स्वयं की खुशी की चिंता होती है। फिर है ब्रेन वेट। ब्रेन वेट क्या रहता है एक नवजात शिशु का? वो है तीन सौ पचास ग्राम, ठीक है। जो एक नया आ, मतलब शिशु पैदा हुआ इन्फेंट, उसकी रहती है तीन सौ पचास ग्राम ब्रेन का वेट उसके। और फिर जो परिपक्व व्यक्ति है उसका तेरह सौ से चौदह सौ ग्राम के बीच में रहता है। और अगर ये ऑप्शन में ना भी दिया हो तो फिर हम लोग तेरह सौ पचास को भी जो है वो टिक कर सकते हैं, इन दोनों में से एक ही ऑप्शन में रहेगा। तो आप इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम लोग जो है कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे और देखते हैं वो क्वेश्चंस कितने लोग कर पाते हैं। ठीक है, हम लोग फिर आ, हमारा चैप्टर हो गया है यहाँ पे ख़त्म। अब हम लोग क्या है इस चैप्टर के कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखेंगे, उनको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। और सीडीपी में बिना आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन या बिना आपको आ, जो एमसीक्यू सॉल्व किए आ, कोई भी फ़ायदा नहीं होने वाला है। एक एक चैप्टर में आपको कम से कम हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चन के मतलब पीवाईक्यू ज़रूर सॉल्व करने चाहिए। उन उनको जब जितना ज़्यादा बनाएंगे उतना ज़्यादा आपको क्लैरिटी आएगी, क्योंकि क्वेश्चंस के बाद जो हम लोगों को उसका दिया रहता है सॉल्यूशन, उसको पढ़ने के बाद आपको ज़्यादा क्लैरिटी समझ में आएगी और फिर आप उसको अपने नोट्स से भी मैच कर सकेंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। बिना क्वेश्चंस के तो कुछ भी नहीं होने वाला है, ठीक है। तो आप जैसे जैसे कोई जो भी टॉपिक पढ़ते जाइए, उनके नोट्स बनाते जाइए, उनको याद करते जाइए, प्लस पीवाईक्यू को भी ज़रूर से ज़रूर सॉल्व करते जाइए। जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं उनको ज़रूर सॉल्व कीजिए। और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो हैं वो रिपीट बहुत होते हैं सीडीपी में। आप सारे सब्जेक्ट मान लीजिए ईवीएस है तो कोई भरोसा नहीं है कि कौन सा क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाए, ठीक है। तो आप थर्टी में कितना कर सकते हैं, मान लीजिए कभी कभी पंद्रह कर सकते हैं या फिर पच्चीस भी आ सकते हैं आपको, तो कोई भरोसा नहीं है। और मैथ्स जिनकी अच्छी उनके लिए तो बढ़िया बात है, लेकिन जिनकी नहीं ठीक है तो उनके लिए थोड़ा सा दिक्कत की बात है। और लेकिन सीडीपी एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आप आ, बच्चे तीस में सत्ताईस अट्ठाईस इस तरह के नंबर ला अधिकतर बच्चे ले आते हैं। तो आपको आ, एक बार सिर्फ सीडीपी के अच्छे से नोट्स बनाने हैं और उनको याद करते जाना है, तो आपको जो है वो अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी और ज़रूर से ज़रूर आपके अच्छे नंबर आएंगे सीडीपी में, ठीक है। देखते हैं अपने पीवाईक्यू को क्या कौन से हमारे क्वेश्चन हैं। विकास के किस अवस्था में बुद्धि का अधिकतम विकास होता है? तो आपको बताना है विकास की किस अवस्था में, कौन सी स्टेज में जो हमारी बुद्धि होती है वो अपनी मैच्योरिटी में पहुंच जाती है, उसका अधिकतम विकास होता है। तो वो है हमारे क्या, किशोरा अवस्था, ठीक है, वो किशोरावस्था है जहाँ पर हमारा दिमाग जो है ना एकदम मतलब विकसित हो चुका होता है। हम लोग क्रिटिकल थिंकिंग भी कर सकते हैं, हम लोग क्रिए मतलब क्रिएटिव कुछ चीज़ें भी कर सकते हैं और हम लोग लॉजिकल थिंकिंग करते हैं। मतलब बहुत हमारा दिमाग जो है वो विकसित हो चुका होता है। हम लोग आप किशोरावस्था में तो आ, आ, बच्चे आजकल जॉब के बारे में भी सोचने लगते हैं कि आ, हमको क्या करना है क्या नहीं करना है, उस हिसाब से स्ट्रीम को चुनते हैं। लेकिन हमारी एन ई पी ट्वेंटी ट्वेंटी अब स्ट्रीम जो है वो ख़त्म हो चुका है, स्ट्रीम जैसा कुछ भी नहीं है। आर्ट साइड और जो मैथ साइड मतलब आपके जो साइंस साइड, ऐसा कुछ भी नहीं है। अब सारे स्ट्रीम मतलब बच्चा कोई भी सब्जेक्ट ले सकता है एन ई पी ट्वेंटी ट्वेंटी के अनुसार, अगर आपने पढ़ा उसके बारे में। तो चलिए वो तो बात हुई एन ई पी ट्वेंटी ट्वेंटी की। इधर हम देख लेते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। शैशवावस्था में बच्चों के क्रियाकलाप होते हैं। बच्चों के क्रियाकलाप कैसे होते हैं शैशवावस्था अवस्था में? जब बच्चे जीरो से दो वर्ष के होते हैं, जन्म के बाद वाली अवस्था, तो कैसे होता है वो क्रियाकलाप, बच्चों की एक्टिविटी कैसी रहती है? मूल प्रवृत्त्यात्मक या संरक्षित या संज्ञानात्मक या संवेगात्मक। अब बच्चे का यहाँ संज्ञानात्मक तो आप पहले ही ऑप्शन से हटा सकते हैं इसको, ठीक है, कि बच्चा जब दो आ, मतलब जन्म के बाद तुरंत दिमाग से क्या काम लेगा वो, ठीक है, संज्ञान से मतलब उसकी बुद्धि से क्या ही काम लेगा, तो इधर तो ये ऑप्शन पहले ही आपका कट हो जाता है, ठीक है। संवेगात्मक, संरक्षित, मूल प्रवृत्त्यात्मक बच्चा। मूल प्रवृत्त्यात्मक क्या होता है?
जैसे कि अगर बच्चे बच्चे को अगर गुस्सा आ रहा है, उसे भूख लगी तो वो कैसे बताएगा? रो करके, ठीक है। तो यहाँ पर बच्चा आपको रो करके व्यक्त करेगा, ये उसकी क्या है? मूल प्रवृत्ति है। और अगर खुश होगा, आ, लोग उससे हंसा रहे हैं तो फिर या तो कैसे व्यक्त करेगा? हंस करके। तो ये उसकी क्या होती है? मूल प्रवृत्त्यात्मक व्यवहार होता है उसका। कैसी एक्टिविटी करते हैं बच्चे शैशवावस्था में? मूल प्रवृत्त्यात्मक, ठीक है। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। फिर हम देखते हैं अपना थर्ड क्वेश्चन, मानव विकास है। मानव विकास कैसा है ये तो हम हम लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है, मानव विकास किस तरह का है, ठीक है। उसमें देखा था हमने मात्रात्मक या गुणात्मक या कुछ सीमा तक अमापनीय या ए और बी दोनों। तो मुझे लगता है आप में से सभी को इसका आंसर आता ही होगा। मानव विकास कैसा है? मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों होते हैं, ठीक है। मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों, मतलब कि ये चौथा ना आंसर आपका सही है। और एक चीज़, जो विकास है वो मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों है, लेकिन जो हमारा वृद्धि है वो सिर्फ और सिर्फ मात्रात्मक है, ठीक है। और जो वृद्धि होती है वो विकास का ही पार्ट होता है, इसको मत, इसमें मत कंफ्यूज होइएगा बिल्कुल भी। उसको याद करने का एक तरीका है, जैसे कि आ, ये है ये है आपका सॉरी ग्रोथ, ठीक है, और ये है आपका डेवलपमेंट, ठीक है। तो इससे आप ज़रूर याद करिए कि जो ग्रोथ है वो डेवलपमेंट का ही पार्ट है। इससे आप कभी नहीं भूलेंगे, इसको हमेशा याद रखिएगा, नहीं तो आपको कंफ्यूजन होता ही रहेगा कि वृद्धि में क्या चीज़ है और विकास में क्या फ़र्क है, तो इससे याद रख सकते हैं। देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, विकास शुरू होता है तो फर्स्ट वन इज़ शैशवावस्था एंड सेकेंड वन इज़ पूर्व प्रसवावस्था and third third sorry third one is पूर्व बाल्यावस्था या फोर्थ है आपका उत्तर बाल्यावस्था। तो विकास कब से शुरू होता है? हम लोगों ने पढ़ा है गर्भाधान से ही विकास शुरू हो जाता है। और गर्भाधान में कौन सा विकास होता है? शारीरिक विकास होता है, वहाँ और कोई विकास नहीं होते हैं बच्चे के, सामाजिक और जो नैतिक ये सब कोई विकास नहीं होते हैं। गर्भाधान में सिर्फ और सिर्फ शारीरिक विकास होता है बच्चे का। तो इसका आंसर आप सोच ही चुके होंगे, विकास शुरू होता है हमारा पूर्व प्रसव अवस्था से, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन अपना देख लेते हैं। विकास डैश डैश से डैश डैश की ओर बढ़ता है। अब आपको बताना है विकास किस ओर बढ़ता है, और ये मैंने क्वेश्चन कराया हुआ है पढ़ाते समय, ठीक है, बताया हुआ है इसको। तो आप इसका आंसर जो है मुझे comment बॉक्स में देंगे, ठीक है, इसकी इस फाइव क्वेश्चन का आंसर क्या है। और एक क्वेश्चन कि जो किशोरावस्था तनाव और तूफान की अवस्था है, ये आपके कौन से जो मनोवैज्ञानिक ने बोला है कि जो किशोरावस्था वो तनाव और तूफान की अवस्था है, इसको आप ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, ठीक है। और ठीक है, हमारे ये जो है अब सारे पी वाई क्यूज़ तो मैं बोर्ड पे नहीं लिख सकती हूँ आपको, मैंने कुछ टाइप बता दिया है कि इस टाइप से क्वेश्चंस आते हैं ताकि आपको समझ में आए क्वेश्चन किस तरह से पूछे जाते हैं। बाकी हम लोग जो आगे का पार्ट है तो हम लोग कल पियाजे की थ्योरी पढ़ेंगे, पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत पढ़ेंगे, ठीक है। तो तब तक आप इसको आज के नोट्स बनाइए, फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।